Hello and welcome to DakshAyu English Literature Zone. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं williamblake की बड़ी सुंदर पोम thelittleblackboy। और चलिए शुरू करने से पहले आप एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस रिलेटेड आपको मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले बात करते हैं williamblake के बारे में। williamblake अपने टाइम के एक रोमांटिक एज के पोएम, अ, पोएट थे और उनका बर्थ हुआ था 28 नवंबर 1757 में और डेथ हुई थी उनकी 12 अगस्त 1827 में। और अब बात करते हैं हम उनकी जो ये पोम है thelittleblackboy. इस दोस्तों इस ये पब्लिश हुई थी 1789 में और उनके बड़ी खूबसूरत कलेक्शन सॉन्ग ऑफ इनोसेंस में से ये पोम है, जिसमें कि 28 लाइंस हैं और डिवाइडेड की गई हैं 7 क्वार्ट्रेन्स में और 4 स्टेंजाज इसमें हैं। राइमिंग स्कीम है इसकी ए बी ए बी करके। तो चलिए शुरू करते हैं इसका first stanza. My mother bore me in the southern wild and I am black but oh my soul is white. तो पोएट जो कहते हैं माई मदर बोर मी मतलब मेरी माँ ने मुझे जन्म दिया इन द साउथर्न वाइल्ड। यहाँ पर बात साउथर्न वाइल्ड की बात की जा रही है, अफ्रीका के जंगलों से। एंड आई एम ब्लैक, और वो कहते हैं कि मैं तो पर ब्लैक हूँ, but oh my soul is white, लेकिन मेरी जो अंतरात्मा है वो तो वाइट है। White as an angel is the English child. White जो कि एक फरिश्ते का कलर होता है, वो एक, एक अंग-, अंग्रेजी बच्चे इंग्लिश चाइल्ड का कलर होता है। But I am black as if bereaved of light, लेकिन मैं तो ब्लैक हूँ जैसे कि मुझे डिप्राइव्ड रखा गया है उस एंजल वाली वाइट लाइट से, मैं उससे दूर हूँ। Next stanza, my mother taught me underneath a tree, मेरी माँ ने मुझे सिखाया है एक ट्री के नीचे बैठकर। And sitting down before the heat of day, पूर जब दिन की जो धूप होती है उससे पहले, जो हीट ऑफ द डे उससे पहले जो मॉर्निंग का सुबह का टाइम होता है उसमें मुझे सिखाया है। She took me on her lap, उन्होंने मुझे, शी यहाँ पर पोइट की मदर के लिए बोला जा रहा है। She took me on her lap and kissed me, उन्होंने मुझे अपनी गोद में बैठाकर प्यार से समझाया। And pointing to the east, और ईस्ट की तरफ इशारा करते हुए उन्होंने मुझे ये बताया। Next stanza, look on the rising sun, उस राइजिंग, उस उगते हुए सूरज की तरफ देखो। देयर गॉड डज लिव, ऐसा लगता है वहाँ भगवान रहते हैं, जैसे वो उनका घर है। And gives his light and gives his heat away, और वो अपनी रोशनी और अपनी हीट को, uh, and flowers and trees and beast and man receive, जैसे वो अपनी इस, uh, जो दैवीय श-, उनकी जो रोशनी है और जो उनकी हीट है सूर्य की, जो सूरज की रोशनी है, वो सभी फ्लावर्स पे, ट्रीज, ट्रीज़ को, पेड़ों को, जंगली जानवरों को, बीस्ट को, एंड मैन और ह्यूमन बींग्स को, सभी को समान रूप से मिल रही है। Comfort in morning and joy in the noon day, जो सुबह का कंफर्टनेस होती है, जो हल्की हल्की धूप होती है वो, और नून डे में जो, अ, तेज़ रोशनी, तेज़ धूप हो जाती है, वो समान रूप से हम सभी में मिल रही है।
And we are put on earth a little space, और हम धरती पे जैसे हमें एक छोटा सा लिटिल स्पेस दिया हुआ है, that we may learn to bear the beams of love, जहाँ हम ये सीख पा रहे हैं कि जो सूर्य की तेज रोशनी है, बीम ऑफ लव है उनका, कभी हल्का होता है सुबह के टाइम, कभी वो तेज होता है, तो उस हीट को हम सहन करना सीख रहे हैं। एंड दीज ब्लैक बॉडीज़, और जो हमारा ये काला शरीर है, एंड दिस सन बर्न, जैसे हम धूप की तेज़ रोशनी से हमारी जो स्किन है वो जल जाती है और हम काले पड़ गए हैं। इस बट अ क्लाउड, ये एक बादल की तरह है, ये उनकी माँ उनको समझा रही है कि is but a cloud and like a shady grove, ये एक जैसे आसमान में बादल होते हैं, काले बादल होते हैं और वो छट जाते हैं, शेडी ग्रो होता है, शेड होता है ब्लैक कलर का, हमारा शरीर बिल्कुल उस तरीके से है, ये एक क्लाउड है। नेक्स्ट स्टेंजा में वो कहते हैं, for when our soul have learned the heat of heat to bear, for when, ये सिर्फ तब तक है जब तक हमारी सोल, जो हमारी आत्मा है, उस, वो सीख नहीं लेती, इस तेज रोशनी को, इस हीट को सहन करना नहीं सीख लेती। The cloud will vanish, we shall hear his voice, और जो ये बादल है ये जल्दी ही छट जाएँगे, वैनिश गायब हो जाएँगे, जैसे ही हम इस तेज रोशनी को, मतलब कि पोएट कहना चाहते हैं कि हम इस तेज रोशनी से उनका तात्पर्य है कि जो समाज में ये भेदभाव है, रंग भेद है, और जो हमारी सोच है, ये सब एक काले बादल के तरीके से, ये शरीर सफ़ेद या काला, ये सब भगवान की देन है, क्योंकि भगवान उनमें कोई भेदभाव नहीं करते। भगवान अपनी रोशनी, अपने सूर्य, हवा, सब कुछ समान रूप से है। द क्लाउड विल वैनिश, मतलब ये गायब हो जाएगा एक दिन, और we shall hear his voice, और हम भगवान की आवाज़ तब सुन सकेंगे। Saying come out from the grove my love and care, जैसे भगवान हमसे कहना चाहते हैं कि तुम अपने इस बगीचे से, ग्रोव मतलब बग-, बाग बगीचा से बाहर जब आओगे मेरे पास तो मैं तुम्हें अपनी लव एंड केयर भी दूँगा। And round my golden tent like lamb rejoice, और तुम खुशी से आओगे मेरे गोल्डन टेंट में, मेरे, मेरे घर में, मतलब कि लाइक लैम्प्स रिजॉइस, जैसे एक मेमना मेमियाता है, खुश होके खेलता है, घूमता है। लैम्प सिंबलाइज करता है क्रिश्चियन धर्म को, जैसे कि मैंने आपको बताया था, जहाँ पर हमेशा जीसस क्राइस्ट के साथ एक लैम्प की फ़ोटो ज़रूर होती है, तो ये उस चीज़ को सिंबलाइज करता है। नेक्स्ट स्टेंजा में thus did my mother say and kissed me, और इस तरीके से मेरी माँ मुझे सब कुछ समझाते हुए प्यार करती है। And thus I say to little English boy, और वही चीज़ मैं एक इंग्लिश छोटे लिटिल बॉय को, इंग्लिश बॉय को समझाता हूँ। When I from black and he from white cloud free, जब मैं अपने इन काले बादलों से और वो अपने इन सफ़ेद बादलों से फ्री हो जाएँगे, आज़ाद हो जाएँगे। And round the tent of God like lamb we joy, और हम भगवान के पास चले जाएँगे इन बादलों से, ये जब वैनिश हो जाएँगे और हम एक लैम्ब की तरीके से जॉयफुल हो जाएँगे भगवान से मिलके।
I will shade him from the heat next stanza में I will shade him from the heat till he can bear मेरा जो शेड है वो भी हीट को सहन करना सीख जाएगा till he can bear to lean in joy upon our father's knee और हम अपने फादर समान, अपने पापा समान जो हमारे गॉड हैं उनको मानते हैं, जो हमारे दाता हैं, उनके नीज पर, उनके घुटनों पे सर रखकर उस आराम को, जॉय को फील करेंगे। And then I will stand and stroke his silver hair and he like him and he will then love me. और मैं वहाँ पर खड़ा होऊँगा, वो मेरे जो उनका जो हेड है, सिल्वर हेयर है उनके, एंड बी लाइक हिम, उन्हीं के तरीके में मैं ढल जाऊँगा और वो मुझे सिखाएंगे, समझाएंगे और इन दुनियादारी के सभी दुखों से मैं मुक्त हो जाऊँगा और मुझे वहाँ जाकर प्यार मिलेगा। तो ये थी पोएम williamblake की द Little Black Boy। बहुत ही सुंदर पोएम है जहाँ पर, अ, जो रंग भेदभाव है उससे, अ, उसे डिवाइन लव को दिखाया गया है और जो रंग भेदभाव है उसको दिखाया गया है। जैसे हमें किसी से भी रंग भेदभाव नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको ये पोएम ज़रूर पसंद आई होगी। Thank you so much.